Hello student, welcome to Equator Academy Dehradun. और मैं आप लोगों के लिए फिर से लाया हूँ कुछ Important Current Affairs जो आपके आने वाले एग्जाम में इनमें से कुछ क्वेश्चन आपके आ सकते हैं। चलिए पेन और कॉपी निकाल लीजिए और मेरे साथ ये करंट अफेयर्स के क्वेश्चन लिखते जाइए। जैसे कि सारे के सारे करंट अफेयर्स ज़्यादातर जो है दो हज़ार तेईस दो हज़ार तेईस से लिए गए हैं, तो उम्मीद है इनमें से कुछ क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन एक क्या बन सकता है कि इंडिया के अंदर भारत का पहला India first three D printed post office जो है वो कहाँ पर आपका शुरू हुआ है। वर्ड ध्यान रखिएगा, three D printed post office. अब इसका मतलब ये नहीं कि प्रिंटर से पोस्ट ऑफिस बना हुआ है, बट जो पूरी बिल्डिंग है वो आपकी पहले उसकी दीवारें, खिड़की, दरवाजे पहले से आपके थ्री डी प्रिंटेड थे, बस उनको साइट पर लाकर जोड़ा गया है। तो इसका जो आंसर है वो आप टिक करके आएंगे बेंगलुरु में जो है ये बनाया गया है। अब यहीं से क्वेश्चन हिस्ट्री से अगर हम देखें तो एक आ सकता है क्या कि भारत में पहला पोस्टल स्टैम्प ब्रिटिश टाइम पे कब इश्यू हुआ था, तो आप टिक करेंगे अठारह सौ चौवन में इश्यू हुआ था। इस स्टैम्प का नाम हाफ आना स्टैम्प था उस समय, और इस हाफ आना स्टैम्प पर किसकी पिक्चर जो है वो प्रिंटेड थी, अगर कोई ऐसा क्वेश्चन आए तो आप टिक करेंगे क्वीन विक्टोरिया की जो है वो फोटो इस पर प्रिंटेड थी। यहीं से एक और क्वेश्चन शायद आपके एग्जाम में आ जाए कि पोस्ट ऑफिस को मॉडर्न बनाने के लिए भारत सरकार ने बहुत पहले एक अभियान चलाया था, मिशन चलाया था, उसका क्या नाम था, तो उसका नाम था प्रोजेक्ट एरो। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला है आपका कि अभी अगस्त दो हज़ार तेईस में किस स्टेट ने की असेंबली ने एक बिल पास किया है अपना नाम चेंज करने के लिए, और then ये पास होने के बाद आपका पार्लियामेंट में जाएगा, फिर वहाँ बिल की फॉर्म में रखा जाएगा और नाम स्टेट का चेंज हो जाएगा। तो वो आपका है केरला स्टेट असेंबली। तो केरला जो है वो अपना नाम केरलम करने जा रहा है। स्टेट असेंबली ने बिल पास कर दिया, पार्लियामेंट के पास होते ही उसका नाम क्या हो जाएगा, केरलम हो जाएगा। अच्छा, फिर यहीं से अगर एक क्वेश्चन आ जाए कि ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन है जो मैं लिंक कम कर रहा हूँ, वो ये कि केरला में अगर क्वेश्चन आए कि कौन सा आपका जो है ज्योग्राफिकल फीचर पड़ता है, वो पूछ सकते हैं कोंकण, या वो पूछ सकते हैं कनारा या मालाबार। तो भाई केरला में कौन सा है, मालाबार आपका है, जहां पे सबसे पहले जो साउथ वेस्ट मानसून होता है वो स्ट्राइक करता है। उसके बाद आ, इंडिया के किस स्टेट ने आपका सेमीकंडक्टर पॉलिसी को इंप्लीमेंट किया है दो हज़ार बाईस सत्ताईस के लिए, यानी कि वहां पे सेमीकंडक्टर को कोई भी अगर इंडस्ट्री स्टैब्लिश करना चाहता होगा तो वहां पे उसको वो क्या करेंगे, प्रमोट करेंगे। कुछ अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो बच्चों आप टिक करेंगे गुजरात ऐसा स्टेट है जिसने सेमी कंडक्टर जो पॉलिसी है उसको प्रमोशन के लिए अपने यहाँ शुरुआत की है, और ये इनका जो टेन्योर है दो हज़ार बाईस सत्ताईस से है। यहीं पे अगर आपको याद हो मैंने पहले पढ़ाया था कि इंडिया ने सेमीकंडक्टर डेवलपमेंट के लिए किस देश के साथ एग्रीमेंट साइन किया है, तो आप टिक करेंगे जापान के साथ साइन किया है।
फिर उसके बाद किस स्टेट में वर्ल्ड का first three D printed Hindu मंदिर बनाया जा रहा है? I repeat, three D printed Hindu मंदिर बनाया जा रहा है। तो बच्चों आप टिक करेंगे तेलंगाना में। और तेलंगाना में कहाँ पर ये थ्री डी प्रिंटेड हिंदू मंदिर बन रहा है, तो आप टिक करेंगे सिद्धिपेट एक जगह है, वहां पर ये बन रहा है। उसके बाद जुलाई दो हज़ार तेईस में आपका आ, दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन लड़ने के लिए जितने भी आपके विपक्षी अपोजिशन है उन्होंने एक दल बनाया है, उसका नाम क्या रखा है? इंडिया रखा है, I N D I A. ये जो इंडिया है ये टोटल छब्बीस पार्टी का आपका दल, आपका ग्रुप है। पूछ सकते हैं कितनी पार्टी का ग्रुप है, छब्बीस पार्टी का ग्रुप है। और अगर ये दूसरा क्वेश्चन पूछें तो वो ये पूछ सकते हैं कि इंडिया का फुल फॉर्म जो है वो क्या है, तो आप टिक करेंगे Indian National Development Inclusive Alliance, ये इंडिया का फुल फॉर्म है। तो ये आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है बच्चों, अगला आपका क्वेश्चन क्या है कि अभी जैसे पता है मणिपुर में जो आपका ट्राइबल वायलेंस चल रहा है आपका, तो उसकी जांच करने के लिए आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमेटी का गठन किया है। उस कमेटी के चेयरमैन कौन है? तो उनके चेयरमैन हैं, इस कमेटी के चेयरमैन हैं अजय लांबा। तो क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकते हैं कि मणिपुर वायलेंस जो वहाँ हुआ है या हो रहा है अभी भी, उसकी इन्वेस्टिगेशन करने के लिए किस कमेटी का सेटअप या गठन किया गया है, तो लांबा कमेटी का गठन या अजय लांबा कमेटी का गठन किया गया है। फिर उसके बाद आपका एन I R F, ठीक है, ये आपके जो नेशनल इंस्टीट्यूशंस हमारे यहाँ हैं एजुकेशन को लेके, उसका एक इंडेक्स होता है, उसमें किस आ, आपके इंस्टीट्यूशन को लगातार पांचवी बार फर्स्ट पोजीशन मिली है, तो बच्चों आप टिक करेंगे आई I T Madras को। यहीं से क्वेश्चन हिस्ट्री से लेकर आ सकता है कि जो आपका आई आपका आई I T है भारत के अंदर सबसे पहला आई I T कौन सा था, तो आप टिक करेंगे आई I T Kharagpur जो है वो सबसे पहला आई I T था भारत में। ठीक है, उसके बाद अगर हम अगले अगला बढ़ें कि आपका जो एस एफ एस I है, यानी कि state food safety index, I repeat S F S I, state food safety index, ठीक है, ये दो हज़ार बाईस तेईस को जो है इसका इंडेक्स रिलीज किया गया है एस एफ एस I का, तो सात जून को ये रिलीज किया गया। अब सात जून को हर साल हम क्या सेलिब्रेट करते हैं, वर्ल्ड फूड सिक्योरिटी डे। उसी दिन जो है ये एस एफ एस I का state food security index release किया गया है। इसमें अगर बड़े राज्यों में बात की जाए तो पहला स्टेट कौन सा है, तो आप टिक करिएगा केरला फर्स्ट स्टेट है बड़े राज्यों में, बिग स्टेट्स में। और स्मॉल स्टेट में अगर हम लोग बात करें तो गोवा टिक करेंगे आप लोग। और अगर हम यू टी यूनियन टेरिटरी की बात करें तो बच्चों जम्मू एंड कश्मीर टिक करेंगे।
यहीं से एक बात कर लेते हैं, एक और डिस्कस की टोटल इस समय हमारी कितनी यूटी है, एट यूटीज हैं। उसकी वजह यह है कि दो यूटीज को मर्ज कर दिया गया, और वो कौन सी दो यूटीज जिनको मर्ज किया गया, ये आपकी दादर एंड नागर हवेली और दमन एंड दीव, दोनों को मर्ज करके एक यूटी बना दी गई है बच्चों। और ये यूटी कब एक बनाई गई, तो आप टिक करके आएंगे दो हज़ार उन्नीस में। और अगर बात करें कि लोकसभा में अब कितनी सीटें इनके लिए हो गई हैं आपके दादर नगर हवेली और दमन एंड दीव, तो आप टिक करके आएंगे दो सीटें आपकी हो गई हैं। उसके बाद आ, जून दो हज़ार तेईस में आपके मेटा इंडिया और आपके वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट जो मिनिस्ट्री है, दोनों ने मिलकर आपका क्या प्रोग्राम चलाया है, अमृत जनरेशन मिशन। क्वेश्चन कैसे आएगा कि अमृत जनरेशन मिशन जो है किन दो लोगों ने मिलकर चलाया, तो आप टिक करेंगे Meta India and women and child development ministry ने है जो है ये आपका प्रोग्राम चलाया है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो ये छोटा सा एक सेलेक्टेड करंट अफेयर्स था, उम्मीद है इनमें से कुछ करंट अफेयर्स आपके एग्जाम में आ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में बताइए।